Shark Tank एक ऐसा शो है जो इंडिया में काफ़ी पसंद किया जा रहा है। इस शो के पहले सीज़न ने भी खूब धमाल मचाया था। हालाँकि शो से जुड़े एक जज की लाइफ में इसके बाद भूचाल आ गया था। यहाँ हम बात फेमस शार्क Ashneer Grover की कर रहे हैं, जिन्हें शार्क टैंक इंडिया के दूसरे सीजन से बाहर रखा गया है। अब reality show Shark Tank India का सीजन टू शुरू हो चुका है, लेकिन इस बार शो के शार्क पैनल में सीजन वन के जज रहे Ashneer Grover को शामिल नहीं किया गया है। सीजन टू में उन्हें रिप्लेस किया गया है, लेकिन उनके साथ के बाकी शार्क्स अभी तक शो का हिस्सा बने हुए हैं। ऐसे में अब एक पॉडकास्ट के दौरान Ashneer Grover ने शो में अपनी गैर मौजूदगी के बारे में खुलकर बात की और बताया कि ये पता चलने के बाद कि वो सीजन टू का हिस्सा नहीं है, उन्होंने सबसे पहला काम क्या किया। इसके साथ ही अशनीर ने ये भी कहा कि वो शो नहीं देखते हैं और ना ही इसके बारे में कोई अपडेट रखते हैं। अशनीर ने कहा, मुझे लगता है कि सेपरेशन क्लीन होना चाहिए। जब मैं शार्क टैंक इंडिया की सीजन टू में नहीं था तो जितने भी शार्क थे मैंने उनको सोशल मीडिया से अनफॉलो कर दिया। यार अब वो तुम्हारी गेम है, तुम खेलो। मैं क्यों हर रोज़ देखता रहूं कि शार्क टैंक के शूट पर बिहाइंड द सीन्स क्या चल रहा है। अब मेरी लाइफ का पार्ट ही नहीं है तो मैं क्यों पास्ट में रहूं। जब से क्लियर हो गया था कि मैं सीजन टू में नहीं हूं, मैंने बाकी शार्क्स को अनफॉलो कर दिया था। अशनीर ने बताया कि उन्हें अपना क्लोजर मिल गया है और उनका मानना है कि उन्होंने अपना काम अच्छी तरह से किया है। अशनीर बोले, जब तक था मुझे बहुत मज़ा आया, पूरे शो में मस्ती करी। पहला सीज़न ही काफ़ी सक्सेसफुल हो गया। मुझे लगता है कि एक मायने में मैं दस हज़ार करोड़ रुपए की फ्रेंचाइजी बनाने का हिस्सा था, क्योंकि पहला सीज़न क्रैक करने के लिए सबसे मुश्किल सीज़न होता है। अगर पहला सीज़न ही नहीं चला, अगली बार तो चैनल वाले ही आपको स्लॉट नहीं देने वाले, भूल जाओ। पहला चल गया, अब आपको 500 करोड़ रुपए का एड रेवेन्यू हर साल आ रहा है। आपका दस हज़ार करोड़ रुपए का धंधा है आज की तारीख में, वो बना के दे दिया, उसमें मेरा नुकसान हुआ या फ़ायदा हुआ कोई मतलब नहीं है। वेल, हमारे आज के इस रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं शिखा जैन, Punjab kesari, delhi से। अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।